Hello Friends तीन महीने में स्टोक बढ़ा है और इंडेक्स बढ़ा है ये रेड लाइन है वो ये में 20 डेज की लाइन है ये ब्लू लाइन है वो ये में 50 डेज की लाइन है Nifty is making all time highs Nifty जिस तेजी से उपर गया है उस तरह की तेजी मैं पहली बार देख रहा हूँ correction तो आया ही नहीं market सिर्फ one side चली है ऐसी situation में अगर reversal होता है तो investors को नुकसान भी बढ़ा ही होता है Stock price ने यहाँ पर EMA 20 का support लिया कितनी सारी upper circuits लगी है Stock prices इस level पर टिक नहीं पाई यहाँ से lower circuit की शुरुआत हुई यह तो सबको पता होता है कि एक दिन यह upper circuit खतम हो जाएगी और lower circuit की शुरुआत होगी लेकिन upper circuit में एक दिन में इतना profit मिलता है जितना bank FD में एक साल में interest नहीं मिलता इसलिए लोग buying करते रहते हैं माईस 2020 से जो भी new investors आये हैं उन्होंने देड़ साल सिर्फ तेजी देखी पैसा भी बनाया मंदी का experience उनको नहीं था अब पैसे तूटने की शुरुआत हुई है यहाँ पर एक अपमो देख सकते हैं प्राइस तेजी से उपर उठी मुझे लगता है कि यहाँ पर retail investors ने buying की और उनमें से ज्यादातर investors बेच नहीं पाए हैं यहाँ से यहाँ तक जिसने भी लिया वो आज loss में है अगर किसी और stock के लिए आपको ऐसा ही वीडियो देखना है तो आप YouTube search में लिखें CA प्रशांशा और share का नाम जैसे आपको Reliance का वीडियो सर्च करना है तो CA प्रशांशा Reliance और सर्च करें आपको ऐसी ही वीडियो मिल जाएगी कल price की नीचे जाने की संभा होना ज्यादा है दो तीन दिनों का टारगेट तैंक यू